इस दुन्या के अंदर कुत्ते और कमीनों की कमी नहीं है उन मेंसे एक ही है है विश्वरूप चौधरी के वीडियोस को दिखा दिखा के आप रोगों से पूछ रहे हैं क्या वो सच है मैं क्या कहूं आपको मुझे सच में आती है ऐसे लोगों पर ऐसे आदमी पर भी जो डॉक्टर विश्वरूप अपने आपको डॉक्टर कहता है वो भी इस तरह की बात है और यह मैं इसलिए दिखा रहा हूँ आपको ताकि आपको बिस्वास हो जाए कैसे कैसे लोग दुनिया में आज भी हैं इस तरह की बात है कर रहे हैं और भी मैं आपको कुछ चिए दिखाना चाहता हूं देखिए कि वो किस तरह से अपनी ब्योकुफी को स्प्रेड कर रहे हैं बहुत से हीट मेसेजज़ आए मुझको भी आए और भी डॉक्टर्स को आए जिरो ने इस दुनिया के अंदर कुछ्टे और कमीनों की कमी नहीं है उन में से एक यह हैं ठीक है ना आप देख रहे हूंगे इस और मैं बताना भी चाहूंगा इस ब्यक्ति के बारे में देख किस तरह की बात है यह दोगली बात करता है और मोडिवेशन बीडियो बनाता तो है लेकिन मोडिवेशन होती नहीं है दसलिए लोगों को गुम्रा करता है गुम्रा करने के लिए बीडियो बनाता है और इसी त पारे बिमारियों को ठीक करने की रिस्पॉंसरी ले लेगी आप ये इनका जूस पीजिए इनका ये हर्बल प्रोडट्ट खा ये इनका ये नैचरल टैबलेट खा लीजिए ये सब आपको बहुत हेल्प करेगा आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएगा लेकिन अगर आप इनसे ब बात है कैसे कर रहा है आप खुद भी सोचिए किस तरीकी बात ही क्यों कर रहा है ठीक है ना मतलब अपनी ऐसा समझ लेजिए कि फैन फोलिंग को दिखाने के लिए कि हां मतलब मुझे इतनी लोग सुनने वाले इस तरीकी की बात हैं आपकर करी जा रहे हैं डीप नॉलिज देके ना मतलब अपने नॉर्बल रूटीन को अगर चेंज कर दे अपने डायेट को चेंज कर दे तो भी ठीक हो जाएगा तो हर एक प्रॉपर जो प्रोफेशनल डॉक्टर्स होते हैं जिनके बास प्रॉपर मेडिकल की डिगरी होती है प्लस उन्होंने कई धेर सारे मरीज को देखा है उनके एक्सपिरियंस किया है वो इस तरह से डिवाइट करते हैं पेशन स्कूल लेकिन इन जैसे जो लोग होते हैं जैसे डॉक्टर विश रूप चौधरी जिनको आप बोल रहे हैं इन जैसे लोगों ने अपने आपके लिए एक खास ग्रूप सेलेक्ट कर लि नहीं है कि मतलब कि कुछ लोगों को ठीकर यह सोचते हैं कि पूरे देश के लोगों को सधी कर दिया है और इन लोगों क करके इस तरीके से ज़िताना क्या चारा है क्या चीज है या फिर किस तरीके से इसने एक्सपोज करने के लिए क्या पैसे खाये हैं कहीं कुछ ऐसी चीजे भी हाँ पर आपको देखने को मिल रही होगे ठीक है कुछ लोग ऐसे होते हीं कि जो विक्ति अगर अच्छा काम करने वाला है तो उसके मतलब उसके काम को देखते हुए जोगी खुद तो कुछ करना जानता नहीं बेखती मैंकिन जब दूसरे बेखती कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसे इस तरह की बात जरूर कहनी जरूर है ठीक है ना? ताकि मतलब की मतलब कुछ लोग जो उसके अगेश चल रहे हैं वो उसकी बात को सुन सकें बस और कोई मोटिव नहीं होता है इन लोगों का बस यही कर चाते हैं कि ऐसा हो वैसा हो कोई वेक्ति अगर अच्छा काम कर रहा है तो वो अच्छा काम ना करे इस तरह की बात ही करते रहते हैं और कोई मतलब नहीं बनता और इनका देख रहे हो बोलने का तरीका नजरिया, सब कुछ अलग है और ये वेक्ति बहुती ज़्यादा बेकार है अपनी लाइफ में और कुछ भी नहीं कर सकता ठीक है ना कुछ भी नहीं कर सकता जो वेक्ति दूसरे के काम को देखे अप्रिसेट नहीं हो सकता तो वो कुछ नहीं कर सकता ठीक है ना अपनी लाइफ में सिवाए इस तरह की बात है करने के लिए बस और कुछ नहीं है इसके पास यही है और यही बकवास करता रहता है बस इस ज्यादा कुछ है नहीं इसके पास करने को ठीक है तो आप खुद से भी देख सकते हैं और भी कुछ मैं आपको दिखाने जा रहा हूं है आप तो देखिए रहा तो आप देख लीजिए क्या है डीप नॉलिज़ करके चैनल है 1.4 और कि यहां पर वीडियोज हैं तो आप खुद को भी दिख रहे होंगे कि इस तरह की बात क्यों करता है और किस तरह की यह बात है ठीक है ना यहां पर तो मैं चाहता हूं इसे हम लोग मिलकर एक्सपोज करें बेगार वेक्ति है जो कि डॉक्टर विसुरूपर चौदरी के